अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ बिल्कुल खैर खैरियत से होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक हूँ, फैमिली भी मज़े में है। तो ये सूटकेसेस जितने भी आप लोग इस वक्त देख रहे हैं तो आप लोग समझ गए होंगे आज जो है वो हमारी तैयारी हो रही है सूटकेसेस पैक करने की। और उसकी वजह यह है कि एक तो ये बात है कि हम लोग अपना पूरा प्रोविंस चेंज कर रहे हैं, शहर चेंज कर रहे हैं, वापस उसी शहर में जा रहे हैं जहाँ पे हम पहले थे टोरंटो में। और दूसरी बात यह है कि सिर्फ वहाँ पर जा रहे हैं इस वक्त मेरे हस्बैंड, क्योंकि मैं और बच्चे हम दोनों अभी जो है pakistan जाने की तैयारी कर रहे हैं। और मैं और बच्चे जो है वो इंशाल्लाह 2 या 3 दिन में इंशाल्लाह pakistan के लिए निकल जाएंगे। तो बस फाइनल पैकिंग सूटकेस की करनी है। और pakistan जाना ना वाकई बड़े एक्साइटिंग, मतलब एक जो है वो हमारे लिए इस वक्त टाइम है। पेरेंट्स से मिलूंगी, लोगों से मिलूंगी, रिश्तेदारों से मिलूंगी और इंशाल्लाह फिर हस्बैंड का अगर दिल चाहा तो वो भी वहाँ पे आ ही जाएंगे। लेकिन ये है कि फ़िलहाल सूटकेसेस की बहुत सारी पैकिंग शुरू करनी है और हस्बैंड ने बहुत सारी हेल्प करवा दी थी मेरी सूटकेस पैक करने में, क्योंकि शायद आप लोग रिलेट कर सकती होंगी कि जो हस्बैंड होते हैं ना वो सूटकेसेस बहुत अच्छे से पैक कर लेते हैं, मतलब उनको पता होता है क्या चीज़ कहाँ रखनी है। तो फिर इसीलिए मैंने देखो टॉर्च भी जल रही है, तो ये हो गई है। बस फाइनल पैकिंग करनी है। आप लोगों को साथ साथ दिखाती हूँ कि मैंने क्या क्या चीज़ें पैक करनी है इस वक्त।
तो अब pakistan जाने की तैयारी ज़ोरों शोर से शुरू हो गई है और चूँकि मैं 3 बच्चों के साथ अकेले ट्रैवल करने वाली हूँ तो मैं थोड़ी एक्स्ट्रा पैकिंग, एक्स्ट्रा तैयारी करके निकल रही हूँ। और ये आइडिया वैसे भी ज़ाहिर है कि मेरे हस्बैंड ने दिया था कि यार तुम एक एक्स्ट्रा हैंड कैरी बना लो। इस तरह से मैंने जो है वो छोटा सा एक पाउच रखा हुआ है जिसमें सारे पासपोर्ट एंड इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट्स जितने भी हैं, जैसे कनाडा वापस आने के लिए PR card वगैरह चाहिए होता है ये सब, और बाकी जो इम्पोर्टेंट कोई ज्वेलरी है, कुछ भी चीज़ें हैं तो वो मैंने उस पाउच में डाल दिया है। और इस हैंड कैरी को मैं अपने साथ रखूँगी, चेक इन में नहीं डालूँगी, क्योंकि ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट बैग होते हैं और इनको आप अपने साथ ही कैरी करो तो सबसे ज़्यादा सही यही रहता है, मतलब सुकून रहता है, इत्मीनान रहता है। बाकी तो जो है वो अल्लाह ना करे होने वाली बात होती है, मगर अपने साथ जो बैग होते हैं वो सबसे ज़्यादा सुकून इत्मीनान देते हैं। तो इस बैग में मैंने सारे कपड़े बच्चों के फ़ोल्ड करके वो वाले रखे हैं जो उन्हें ज़रूरत पड़ सकती है जहाज़ में, क्योंकि बहुत लंबा सफ़र है। मेरा सफ़र तकरीबन 31 घंटे का होने वाला है। यहाँ से निकल के मुझे 2 और ट्रांजिट्स में स्टॉप करना होगा, तो टोटल जो 31 hours including all the stops and transits लगेंगे। तो इसलिए इतनी सारी पैकिंग की है। तकरीबन हर बच्चे के मैंने 2 सेट्स रखे थे, पजामे के, नेकर के, शर्ट्स के, अपने लिए भी रखे थे ताकि हमें चेंज करना हो या अल्लाह ना करे कोई एक्सीडेंटली स्पिल हो जाए कोई चीज़, जहाज़ में इतना कंजस्टेड होता है ना सब कुछ, तो फिर उसके लिए एडिशनल कपड़े होने चाहिए, ये मस्ट है। और यहाँ पे जो मैं सूटकेस पैक कर रही हूँ इसमें मेरे घर वालों के लिए गिफ्ट्स वगैरह हैं, तो इंशाअल्लाह ताला जैसी मैं वहाँ पे पहुँचूँगी तो अनबॉक्सिंग में आपको दिखाऊँगी कि मैंने उनको क्या गिफ्ट्स दिए हैं। मेरे ससुराल वालों के लिए भी उसमें गिफ्ट्स हैं। और यहाँ पे हस्बैंड वेट कर रहे हैं। ये वाला काम ना सारे हस्बैंड्स बिल्कुल सही करते हैं और इस तरह से इस मशीन से जो है वो आराम से वेट हो जाता है कि कितना चल रहा है। वैसे हमारे पास वेट काफ़ी ज़्यादा अवेलेबल है। इतिहाद एयरवेज से जा रही हूँ तो इसमें 23 kg के 2 बड़े बैग्स अलाउ होते हैं, तो मेरे पास जो है वो तकरीबन 4 बन गए हैं आराम से, और 18-20 kg के अराउंड ही ईच बैग बन रहा था, तो बहुत अच्छे से वेट मैनेज हो गया था अल्हम्दुलिल्लाह। काफ़ी सारा वेट था, जो भी मैं चाहती थी ले गई थी। तो ये व्लॉग जो आप लोग देख रहे हैं मेरा pakistan पहुंचने के बाद ही देख रहे हैं। और यहाँ पे हम लोग शॉपिंग करने आ गए हैं अली के लिए। तो हम लोग वॉलमार्ट आए थे, यहाँ पे हमें कोई बहुत ज़्यादा अच्छी डील्स यहाँ पे नहीं मिली, ना ही कोई क्लियरेंस में अच्छा सामान रखा हुआ था। अब ये जितने भी आप लोग देख रहे हैं कपड़े सामने, ये सर्दियों टाइप के कपड़े हैं, हमें गर्मियों के कपड़े चाहिए क्योंकि pakistan में होगी शदीद गर्मी। तो इस तरह के ये 4 पजामे मैंने ले लिए थे, ये पसंद आ गए थे मुझे और हस्बैंड को, लेकिन शर्ट्स देखनी थी, शर्ट्स नहीं मिली हमें, सिर्फ शर्ट्स और पजामे चाहिए थे। इस तरह के पजामे नहीं, मतलब शॉर्ट्स जो होते हैं। तो इस तरह जो है वो हम लोगों ने बस शॉपिंग की। और अब मैं दूसरी जगह पे आ गई हूँ देखने के लिए कि शर्ट्स मिल जाएँ और देखते हैं कि यहाँ पे मिलती हैं कि नहीं। तो मुझे जो है वो बर्थडे जो अगले दिन है हमारे दोस्त के यहाँ, उनके बच्चे की, उनका बच्चा 3 साल का हो गया, तो उसके लिए शॉपिंग भी करनी थी गिफ्ट की, तो ये गिफ्ट हम लोगों ने उसके लिए ले लिया था। तो बर्थडे पे फिर बच्चे को कपड़े शपड़े हम लोग गिफ्ट कर देंगे। तो नेक्स्ट डे हो गया है, इस दिन ही जो है बर्थडे है, तो हम उससे पहले पहले निकल गए थे मॉल में। मैंने सोचा कि फ़टाफ़ट से अली के लिए कपड़े ले लिए जाए बिफोर गोइंग टू pakistan। जितने भी समर के कपड़े कनाडा में आए हुए हैं बहुत अच्छे आए हुए हैं। तो एक प्लेस है चिल्ड्रंस प्लेस, तो वहाँ मुझे बहुत अच्छे कलर्स मिलते हैं और तकरीबन $6 की यहाँ पे ईच इस तरह की नॉर्मल शर्ट्स मिल रही थी, टीज जिसको कहते हैं। तो ये बहुत प्यारी लगती है ना बच्चों में, और समर में बेहतरीन चलती हैं और कपड़ा इतना सॉफ्ट होता है, इतना लाइट होता है, बच्चों को तंग भी नहीं करता ये कपड़ा। तो मुझे तो जो है वो बहुत अच्छी क्वालिटी लगती है। मुझे वॉलमार्ट की क्वालिटी भी बहुत अच्छी लगती है, लेकिन वॉलमार्ट में अनफॉर्चुनेटली कलर्स एंड साइजेस इतने अच्छे से अवेलेबल नहीं थे। लॉन्ग स्लीव्स के भी थे उसमें और रॉम्पर्स टाइप के थे जो कि pakistan की गर्मियों में नहीं चलते। तो यहाँ पे मुझे बिल्कुल सही टीज़ मिल गई $6-6 की। और ये मैंने जो है 4 मैंने चूज़ किए हैं, बल्कि हाँ 4 हैं ये तकरीबन, white and green and dark blue, अलग अलग कलर्स की इस तरह ले ली। बहुत खूबसूरत क्यूट डिज़ाइंस भी बने हुए होते हैं और कलर्स भी। और अब हम लोग फिर जाने लगे हैं बर्थडे पे, सालगिरह जो हमारे दोस्त ने इनवाइट हमें किया था, वहाँ पे हम लोग उनके बारबेक्यू पे पहुँच गए हैं। वैसे मेनली तो उनका मतलब सारी कोर्स थे उनके पास, बारबेक्यू और बिरयानी वगैरह सब कुछ वो लेकर आए थे, काफ़ी दम का खीमा वगैरह भी था। तो बहुत ही मज़े का उन्होंने खाना बनाया था सब माशाल्लाह से। और साथ ही में बच्चा 3 साल का हुआ है तो सेलिब्रेशन वगैरह भी की और बच्चे आपस में खेल रहे थे। बस ये लास्ट लास्ट का हमारा ये कैलगरी का टाइम है और आप लोग देखिए कितना जो है वो ज़बरदस्त ग्रीन मौसम, एकदम हर जगह हरा हरा हुआ हुआ होता है समर में। तो बहुत ही अमेजिंग सा एक टाइम चल रहा है इस वक्त कनाडा में साथ ही में। लेकिन अब हम लोग जा रहे हैं pakistan, तो वहाँ पे खूब सारी होगी गर्मी, बट हम उसके लिए प्रिपेयर्ड है काफ़ी, मतलब मैं और बच्चे तो आराम से काफ़ी ज़्यादा प्रिपेयर्ड हैं, हीट वेव जो भी आई हुई है। और यहाँ पे देखें मैं अपनी जो है वो थोड़े से कपड़े शपड़े दिखा रही हूँ, साथ ही में बच्चे यहाँ पे बस खेल रहे थे, इंजॉय कर रहे थे। और अल्हम्दुलिल्लाह सैफ जो मेरा बीच वाला बेटा है ना, वो इंतहाई सोशल है, तो सब बच्चों के साथ ना उसकी एकदम जम जाती है। वैसे ऐसा होता है कभी कभी कि बचपन में हमारी जो आदतें होती हैं वो अलग होती हैं, फिर बड़े होकर हम अलग हो जाते हैं। तो शायद जो है वो आप लोग के साथ कभी ऐसा हुआ हो, लेकिन जो भी है हर इंसान की अपनी अपनी जगह कुछ ना कुछ वैल्यू होती है, भले कोई कम बात करे या ज़्यादा, कोई कम सोशल हो या ज़्यादा, क्या फ़र्क पड़ता है उससे। तो यहाँ पे हम लोग देखें कि बिरयानी निकाल रहे थे और बस अब खाना वगैरह भी सर्व कर दिया। इससे पहले खाना सर्व किया, चिकन टिक्का बहुत मज़े का था, एकदम फ्रेश फ्रेश, और साथ ही में तंदूरी नान और सैलड, मतलब हर किस्म का अहतमाम कर रखा था माशाल्लाह। तो बर्थडे पार्टी बहुत अच्छी रही। और इस तरह ना पिकनिक वगैरह करने से बहुत अच्छा रिफ़्रेशमेंट रहता है, मज़ा आता है, लोगों से, नए लोगों से भी मिलने का मौका मिलता है। जो हमारे होस्ट थे उनके कज़न्स भी आए हुए थे सारे, तो उनसे भी मिलने का मौका मिला, काफ़ी नए नए लोगों की बातें पता चलती हैं। और ये बिल्कुल लास्ट लास्ट का टाइम है हमारा कैलगरी में, तो थोड़ा सा फील भी हो रहा था कि भाई अब जो ये हमारे अच्छे दोस्त बने थे तो इनसे थोड़ा सा हम लोग दूर हो जाएंगे। बट जो भी है, इंसान को आगे मूव ऑन करना होता है, आगे ज़िंदगी चलती रहती है, रुकती किसी के लिए भी नहीं है, और इंसान अपनी अपॉर्चुनिटीज़ के लिए आगे तो बढ़ता ही है। तो जगह का बदलना कोई ऐसी बड़ी बात अब लगती नहीं है। तो अब मैं यहाँ पे मीठा खा रही हूँ, केक वगैरह कट गया था, बहुत ही ज़बरदस्त सा केक। साथ ही में खीर बनाई थी इनकी अम्मी ने, इनकी जो हमारे होस्ट की अम्मी है, तो उन्होंने माशाल्लाह से खीर बनाई थी, वो पाकिस्तान से आई हुई थी, कराची से, तो उनसे भी मुलाकात करने का काफ़ी अच्छा मौका मिला। बहरहाल हम लोग घर में आ गए थे और उसके बाद फिर मैंने शाम में जो है वो थोड़ा बच्चों को भूख वगैरह भी लग रही थी, तो सोचा कि चिकन टिक्के का सैंडविच बना के दे दूँ इनको। और इसमें मैं मेयोनीज़ वगैरह डाल रही हूँ, साथ ही में रेड सॉस। बस बहुत ही सिंपल सा मेरा बेटा खाता है चिकन सैंडविच। अगर उसमें मतलब कोई भी मैं एक्स्ट्रा वेजिटेबल्स वगैरह डाल दूँ तो उसको बिल्कुल पसंद नहीं आती हैं। तो यही होता है बस, अब बच्चों के अलग अलग चॉइसेस हो जाती हैं अलग अलग एज में, मतलब जिस तरह वो पहले बचपन में छोटे होते हैं, वो 2-3 साल के वो अलग कुछ खा रहे होते हैं, फिर वो टीनेजर होते हैं तो उनकी चॉइसेस बदलने लगती हैं। तो अब वो फ़िलहाल अयान मेरा जो है ना बड़ा वाला बेटा, वो अब थोड़ा टीन एज से करीब आ रहा है, अभी हुआ नहीं, टीनेजर में आया नहीं है वो, बट is 11 years, तो उसकी चॉइसेस अब काफ़ी ज़्यादा बदल गई हैं। तो मैंने कहा चलो उसकी चॉइस के लिहाज से जो उसको जिस तरह का चिकन सैंडविच पसंद है वो फटाफट उसको बना के दे दूँ। तो अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान जाने की बहुत ज़्यादा खुशी है। और टिकट जब बुक हुए थे तो मुझे सबसे ज़्यादा एक्साइटमेंट इस बात की हो रही थी कि मैं अपनी भतीजी से मिल लूँगी, जो पिछले साल ही उसकी माशाल्लाह से बर्थ हुई थी दिसंबर में। तो मैं उसके बाद उसको वैसी बस वीडियोज़ में देखती थी, मगर इंशाअल्लाह अब मिलूँगी तो बहुत मज़ा आएगा। छोटे बच्चे तो वैसे ही इतने क्यूट लगते हैं और 7-8 महीने के बच्चे तो और ज़्यादा प्यारे होते हैं। उनकी हरकतें भी ऐसी होती हैं कि बस दिल चाहता है कि उनको हर वक्त पकड़े रहो, उनसे बातें बातें करते रहो। तो मेरी भतीजी को मैं डेफ़िनेटली बहुत ज़्यादा मिस करती हूँ, तो इंशाअल्लाह उससे मिलूँगी। ये मेरी हाईलाइट होगी इस ट्रिप की, पाकिस्तान ट्रिप की।
और जैसे कि आप सभी को पता है कि मैं तकरीबन एक साल के अंदर मैं दूसरी दफ़ा जा रही हूँ। मैं लास्ट जब गई थी 9 महीने पहले तकरीबन गई थी पाकिस्तान, और इस दफ़ा दोबारा जा रही हूँ। बीच में काफ़ी मेरी अम्मी को याद आने लगी थी मेरी, तो फिर मुझे जो है वो फिर जाना तो बनता था। और प्लस ये कि हम लोग काफ़ी टाइम यहाँ अकेले रहे थे इस शहर में, तो थोड़ा दिल चाह रहा था कि अपने लोगों के बीच में रहें, अपने साथ जो है वो और भी लोगों से बातें बातें करें, तो थोड़ा डिफरेंट होता है, थोड़ा चेंज होता है। अकेलापन अपने में ही एक बहुत आपको जो है वो ज़िंदगी में मसले मसाइल क्रिएट कर देता है, डिप्रेशन, एंजाइटी सब कुछ होना शुरू हो जाता है। तो बस इस चीज़ से थोड़ा बचने के लिए हम जो है वो ये फ़ैसला कर रहे थे कि मैं और बच्चे तो कम अज़ कम पहले निकल ही जाएं, और फिर अगर हस्बैंड इंशाल्लाह आएंगे तो फिर वो भी अपने घर वालों से, जितने भी वहाँ पे खाला मामू जितने भी लोग हैं उनसे मिल लेंगे। तो ये कहानी चल रही है। बस अब रात के खाने की तैयारी कर रही हूँ। यहाँ पे मैं कबाब फ्राई कर रही हूँ, बहुत सिंपल सा खाना बना रही हूँ। जो मैंने कबाब फ्रोज़न रखे थे ना, वो इसलिए रखे थे बना के कि ताकि हस्बैंड के बाद में काम आ जाएंगे जब मैं पाकिस्तान चली जाऊँगी। तो जितने भी दिन वो इस घर में रहेंगे थोड़े बहुत फ्राई करके नाश्ते में खा लिया करेंगे। तो बस उन्हीं में से थोड़े बहुत कबाब मैंने फ्राई किए हैं। साथ ही में यहाँ पे मैं पापड़ फ्राई कर रही हूँ, क्योंकि मैं बना रही हूँ दाल चावल, और दाल चावल के साथ ये जो पापड़ होते हैं इंतहाई कोई मज़े के लगते हैं, मतलब कंफर्ट फूड है। आप लोग बनाते हैं कि नहीं पापड़, मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा, मुझे तो बहुत ज़्यादा अच्छे लगते हैं। तो ये बस मैं इसलिए फ्राई कर रही हूँ, और दाल चावल जो है वो उसके साथ फिर खाएंगे, एंजॉय करेंगे। सलाद बना के मैंने रेडी कर ली है, वही कचूमर की कराची वाली सलाद जिसको हम गर्मियों में खाते हैं, टमाटर, लीमू, हरा धनिया, हरी मिर्च और उसके अंदर नमक और काली मिर्च डाल के, तो बहुत ही मज़े की लगती है दाल चावल के साथ। तो मैं जब भी कुछ बनाती हूँ इस तरह का, जैसे दाल चावल या कोई भी ऐसी खिचड़ी या कोई भी ऐसा आइटम, तो एहतमाम ज़रूर कर लेती हूँ ऐसे कचूमर वाले सैलड का। ये बहुत मज़े का लगता है, मतलब मुझे तो कराची की गर्मी की याद आ जाती है, क्योंकि हम दोपहर में हमेशा ऐसे खाने ज़रूर खाया करते हैं जिसमें सैलड और ये इस तरह के पीले दाल चावल होते हैं, तो बहुत अच्छे लाइट लगते हैं। साथ ही में घर की चपाती बना दी है और ये मेरी फुल प्लेट है, और बस इंशाल्लाह इसको मैं खाऊंगी और बच्चों को भी खिलाऊंगी खाना। हस्बैंड ने हेल्प कर दी है खाना लगाने में, as usual as every day होता है। तो बस मैं बहुत ज़्यादा मिस करूँगी इन तमाम मोमेंट्स को जो मैं हस्बैंड के साथ गुजारती हूँ। साथ ही में हम लोग बातें बातें कर रहे होते हैं, ये सब चीज़ें बच्चों के साथ, घर वालों के साथ अपने बजाय वो सब, ये सब जो हम लोगों ने टाइम स्पेंड किया इस घर में, ये सब मुझे कहीं ना कहीं याद आएगा। ये इनकी यादें मुझे जुड़ी भी होंगी, मगर we are moving for good इंशाल्लाह। तो फिर अब अगली जो है व्लॉग आपको मेरा फ़्लाइट वाला ही मिलेगा। आपसे फिर मुलाकात होगी नेक्स्ट व्लॉग में। अपना ख्याल रखिएगा और दुआओं में बहुत ज़्यादा याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।